गाईश जैसा कि आप सभी को पता है Battlegrounds Mobile India के परी रेजिस्ट्रेशन कल से स्टार्ट हो चुके हैं सिर्फ Android Mobile वालों के लिए iOS के लिए अभी तक शुरू नहीं हुए है आपको कमी किस चीज के अंदर रेखने को मिलेगी तो यहाँ पर पूरा डिफरेंस BGMI वसेश PUBG के बारे में आपको जानने को मिले वाला है So let's start PUBG Mobile India काफी लंबे समय से वेट था यहाँ पर नेम चेंज करके Battlegrounds Mobile India आ चुका है Playstore के उपर इसके Pre-Registration स्टार्ट है अगर आप Pre-Register करके इसको Download करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ reward मिलने वाले हैं जो कि इतने खास नहीं है आप चाहे तो वैसे ही भी इसको Download कर सकते हो यह गेम आपको साइज जून के अंदर देखने को मिल सकता है कोई confirm नहीं है कि आपको कब देखने को मिलेगा बट काफी जल्दी आपको इस देखने को मिल सकता है बट जो आपकी पहले वाली PUBG Global थी इसे एक काफी जड़ा अलग होने वाला है तो कुछ चिंजस यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी तो हम दोनों का यहाँ पर करते हैं comparison गैस PUBG और BGMI के अंदर जो सबसे पहला difference है वो यह है कि जो PUBG थी वो globally available थी यहाँ पर China और India के अंदर बेहन हो गई थी बट वो available थी global में बट यहाँ पर जो आपकी BGMI है यह जिरफ इंडिया के लिए होने वाली है यानि कि सिरफ यह इंडिया के अंदर ही available होने वाली है BGMI और PUBG के अंदर जो second difference है वो यह है कि जो आपकी PUBG global थी उस के अंदर जो 18 साल से कम उमर वाले के लिए है उन के अंदर कोई खास rules नहीं थे बट यह जो battlegrounds mobile एंडिया है यहाँ पर काफी सारे strict rules है जिनकी एज 18 साल से कम है अगर आपकी एज 18 साल से कम है तो यहाँ पर आप 3 गंटे से ज़्यादा game नहीं खिल पाओगे यहाँ पर आपको आपके parents का number भी बरना पड़ेगा verify करना पड़ेगा अगर आपकी एज 18 साल से कम है यहाँ पर काई साथ जारूपे से ज़्यादा खर्च नहीं कर सकते एक दिन के अदर अगर आपकी एज 18 साल से कम है बट यह जो सभी restriction थी यह PUBG Mobile Global के अंदर नहीं थी यहाँ पर जो तीसरा difference आता है वो है protection policy का गई जो PUBG Mobile थी उसके अंदर कोई खास protection policy नहीं थी इसी वज़े से उसको ban भी किया गया था कि Indian users का data खत्रे में है बट गई जो battlegrounds mobile इंडिया है इसके अंदर आपकी security का काफी ज़रा धान रखा जाएगा तो BGMI काफी ज़रा safe रहने वाली है आपके लिए PUBG Mobile से गई जो तीसरा difference है वो है इन दोनों के game के content के अंदर जो PUBG Mobile Global थी उसके अंदर लबग same content रहता था काफी सारी country के लिए बट यहाँ पर जो BGMI Battlegrounds Mobile इंडिया आने वाली है यहाँ पर special content रहने वाला है Indian players के लिए तो BGMI काफी ज़रा अलग रहने वाली है जो इन दोनों के अंदर next difference है PUBG Global के अंदर आप Global वाले player के साथ भी खेल सकते थे यानि कि और कोई country वाले भी आपकी matching के अंदर आ सकते थे बट यहाँ पर जो Battlegrounds Mobile इंडिया है आपके जो matching होने वाली है वो सिरफ Indian player के साथ होने वाली है आप कई बार देखते होगे जो आपके matching होती थी वो पहले किसी और player के साथ भी हो जाते थी PUBG Global के अंदर बट यहाँ पर सिरफ Indian player ही आप आएंगे क्योंकि यह game सिरफ India के लिए है यहाँ पर आप server को भी change नहीं कर पाऊगे यहाँ पर जो next difference है वो है यहाँ पर इसके outfit का और काफी सारे और चीज़े जो आपको game के अंदर देखने को मिलती थी जो PUBG Mobile थी उसके अंदर अब आपको same चीज़े देखने को मिलती थी पूरी countries के अंदर सभी countries के अंदर बट यहाँ पर जो battlegrounds mobile इंडिया है यहाँ पर आपको special चीज़े देखने को मिलेगी Indian public के इसाब से तो यहाँ पर काफी कुछ अलग देखने को मिलने वाला है inventory के अंदर भी और यहाँ पर जो outfit थी उसके अंदर भी गाइस पब जी के अंदर और BGMI के अंदर जो next difference है वो यह है कि जो पब जी मुबाइल थी गाइस उसका जो license था वो चाइना के पास था उनकी 10 cent company के पास था एक यह भी बड़ा region था पब जी मुबाइल के इंडिया में बैन होने का बट गई जो battlegrounds मुबाइल इंडिया है यह चाइना की नहीं रहने वाली है यह craft company की ही रहने वाली है और यह काफी जल्दी आपको देखने को मिलेगी तो चाइना से बैटल ग्राउंस मोबैल इंडिया का लिंक नहीं है इसको चाइना वाले नहीं लेकर आ रहे हैं इसको क्राफटन वाले ही लेकर आ रहे हैं जो की काफी अची बात है तो वाईस यह थे कुछ डिफरेंज जो आपको PUBG और BGMI के अदर देखने को मिलेगे तो रेजिस्टरेशन स्टार्ट हो चुके हैं आप परी रेजिस्टर करवा सकते हो गेम आपको साइज जून के अंदर देखने को मिल जाएगी कर्म नहीं है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं अगर आप कुछ और पुरन चाते हैं ठैंक्स पूर वाचिंग